हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज जो हम बात करेंगे वो गन्ने की एक फंगल Disease के बारे में बात करेंगे जिसका नाम होता है pokkah Boeing. दोस्तों मई जून के महीने में ये खेतों में हमारे स्टार्ट हो जाता है। तो अभी मई जून का महीना आने वाला है, इसका हम पहले से ही कैसे कंट्रोल करें जो इस बीमारी को अपने खेतों में लगने से रोका जा सके। जो इसके दोस्तों लक्षण होते हैं वो पहले मैं आपको बता देता हूँ। जो हमारे अगोले के ऊपर की पत्ती होती हैं वो हल्की पीली सफ़ेद होने लगती हैं। उस कलर का आपको बहुत ध्यान रखना है। हल्की पीली और सफ़ेद ये होने लगती हैं। कुछ दिनों बाद लाल भूरी होकर नष्ट हो जाती हैं। कुछ दिनों बाद ये पत्तियां हमारी लाल भूरी हो जाती हैं और पूरी तरह नष्ट हो जाती हैं। इससे हमारे गन्ने की बढ़वार रुक जाती है। साथ ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बंद होने के कारण गन्ना सूखने लगता है और गन्ना पूरी तरह हमारा फसल डैमेज हो जाती है। इसका प्रकोप हमारे खेत में लेके 20% से 60% तक इसका खेतों में प्रकोप पाया गया है, जिससे फसल को बहुत ज़्यादा हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। तो इस चीज़ का बहुत खास ध्यान रखना है दोस्तों। अभी तो आप इसका कंट्रोल पहले से ही कर सकते हैं। किसी भी आप इसके कंट्रोल के लिए बहुत सारे फंजीसाइड मार्केट में अवेलेबल हैं, उन सब का इस्तेमाल करके आप इसको रोक सकते हैं। तो कैसे रोकना है उसके बारे में भी मैं बताने वाला हूँ। अधिकतर किसान मित्र हमारे सोचते हैं जब इसकी पत्ती हल्की पीली पड़ जाती हैं उसके बाद ये पत्तियां आपस में झुलसने लगती हैं। जो दोस्तों हमारे स्प्रिंग नुमा ये पत्तियां हो जाती हैं, आपस में एक दूसरे को झुलसा लेती हैं और सभी का एक जगह गुच्छा बनने लगता है। तब इसमें काले रंग के भी इसमें धब्बे हो जाते हैं, स्पॉट से नज़र आने लगते हैं पत्तियों पर। तो अधिकतर किसान मित्र हमारे सोचते हैं कि शुगर केन टॉप बोरर जो हमारे गन्ने का अगोला बेधक रोग है कि वो लग गया है, गन्ने का अगोला बेधक जो हमारा कीट होता है उसे सोचने लगते हैं, जबकि वो कीट अलग होता है और ये एक फंगल Disease है। तो इसका जो अंतर है वो भी साफ मैं आपको बता देता हूँ। जो हमारा गन्ने का अगोला बेधक कीट होता है उसमें पत्तियों में स्पॉट के साथ साथ पत्तियों में होल भी हो जाते हैं, उनमें सुराख नज़र आने लगती हैं। जबकि pokkah Boeing जो फंगल Disease है इसमें ऐसा नहीं है। इसमें इसकी खास पहचान यही है कि इसमें पत्तियां पीली, हल्की पीली सफ़ेद हो जाएंगी, कुछ दिनों बाद वो लाल भूरी हो जाएंगी, लेकिन उनके अंदर सिर्फ निशान बनेंगे, कोई भी होल नहीं होगा पत्तियों में। पत्तियां उनके आपस में टूट कर बिखर जाएंगी, लेकिन उनमें सुराख नहीं होता है। तो इसकी ये बहुत अच्छी पहचान है। अधिकतर किसान मित्र सोचते हैं कि गन्ने का अगोला बेधक कीट इसमें लग गया है, उसके लिए हम कोराजन का इस्तेमाल कर सकते हैं या बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उन सब के इस्तेमाल से हमारा pokkah Boeing नहीं रुकने वाला है। तो ये एक फंजीसाइड है जिसको हम फंगस के द्वारा ही रोकेंगे। तो फंगस इसके लिए हम कौन कौन से इस्तेमाल करेंगे, चलिए मैं बताता हूँ। बचाव के लिए बुवाई से पूर्व आप इसमें बाविस्टीन से इसको उपचारित कर सकते हैं। कोई भी बीमारी लगने के कारण क्या होती है कि हमारा सीड अच्छे से ट्रीट नहीं हुआ होता है या हमारी ज़मीन में पहले से वो बीमारी चल रही होगी, तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको बुवाई के समय ही ध्यान देना होता है ये बात कि बुवाई से पूर्व बाविस्टीन से भी आप इसे उपचारित कर सकते हैं। खेतों में जैविक हाइड्रोकार्ड भी लगा सकते हैं। जो जैविक हाइड्रोकार्ड मार्केट में आपको जैविक की दुकानों पर मिल जाएंगे, उनको भी आप खेतों में इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारा जो जैविक एक वो होता है, जो हमारे घर पे आप देखते होंगे दूध का जो खट्टा मट्ठा बनता है जिसको छाछ बोलते हैं, उसका भी हम फसलों में इसके लिए छिड़काव कर सकते हैं। वो एक बहुत अच्छे फंगस को रोकने के लिए जैविक कंट्रोल होता है, तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
खास करके एक बात ध्यान रखनी है, जो रोगग्रसित पौधे हो गए हैं उनको उखाड़ कर नष्ट कर देना है, क्योंकि ये फंगल डिजीज़ है, एक दूसरे से आपस में फैलता है। हवा जिस तरफ को चलती है ये रोग उधर को फैल जाता है, पानी के बहाव से भी ये रोग फैल जाता है। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना, जो पौधा हमारा रोगग्रसित हो गया है उसको उखाड़ कर फेंक देना है। साथ ही अब जो केमिकल कंट्रोल हम करेंगे इसमें, तो वो COC के कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्लाइटॉक्स, ब्लू कॉपर, इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो हमारा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड है इसका 300 ग्राम 150 लीटर पानी में 1 एकड़ के लिए इसको मिला करके इसको छिड़काव कर सकते हैं आप। हेक्साटोनाजोल का भी आप कंटाप 250 ml 150 litre पानी में मिलाकर इसका भी 15 दिन के अंतराल से आप 2 बार इसका स्प्रे करेंगे तब भी आप इसका कंट्रोल पहले ही कर सकते हैं। ये जो हमारा pokkah Boeing लगता है खासकर चौड़ी पत्ती वाले गन्ने में लगता है, जैसे CO 0238 variety है, 85 है, 39 है, इन वैरायटियों में ये खास करके लगता है। इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है आपको कि pokkah Boeing को लगने से पहले ही आप अगर अच्छे से कंट्रोल कर लेंगे तो आने वाले समय में आपके खेतों में ये नज़र नहीं आएगा। मई से लेके सितंबर के महीने तक इसका बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है। बरसात के दिनों में भी ये बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ती है। तो इसको आप कंट्रोल करने के लिए मैंने ये आपको केमिकल भी बता दिए हैं, जैविक नियंत्रण भी बता दिया, इन सब का आप इस्तेमाल करेंगे और इसको आसानी से रोक सकते हैं। और अगर जिन भाइयों के खेत में pokkah Boeing लग चुका है तो वो भी कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का केमिकल कंट्रोल आप अच्छे से करो, उससे आप इसको बहुत जल्दी रोक सकते हो। जैविक में थोड़ा वक्त लगता है, तो आप अगर अभी आपके खेत में नहीं लगा रहा है तो आप जैविक का कंट्रोल कीजिए, और अगर लग चुका है तो आप केमिकल कंट्रोल कीजिए, उससे आपकी फसल को अभी बचाया जा सकता है। 15 दिन के अंतर पर इसके 2-3 स्प्रे कर दीजिए, आपकी फसल बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत अच्छे से इस बीमारी से बच जाएगी। नहीं तो इस बीमारी का इतना ज़्यादा प्रकोप हमारे खेतों में हो जाता है कि पूरी पूरी फसल को ये नष्ट कर देती है। खास चीज़ ये है कि किसान मित्र हमारे खेत के बाहर से देखते हैं गन्ने के खेत में कि कोई भी बीमारी नहीं लगती। ये बीमारी जो है हमारी गन्ने के अंदर से स्टार्ट होती है, बीच खेत से स्टार्ट होती है, धीरे धीरे सिरों पे पहुंचती है। तो आपको इस चीज़ के लिए ये भी ध्यान रखना है कि आप जब अपने खेत घूमने जाएं तो खेत के बीच में घुस के गन्ने के पौधे ज़रूर चेक करें, क्योंकि ये बीमारी अधिकतर बीच से स्टार्ट होती है और बाहर की तरफ दौड़ती है। तो आप बाहर से देख के वापस आते हैं कि हमारा खेत तो ठीक है, तो इस चीज़ का भी बहुत खास ध्यान रखना है आपको। जब ऊपर के पौधे हमारे जो गन्ने का अगोला होता है वो मेन गोब हमारी जब इसकी डैमेज हो जाती है तो गोब सूख कर गिर जाती है। जो हमारे कंट्रोल होल होती है, जो बीच का अगोले की सबसे मेन वाला पार्ट होता है ना, वो भी सड़कर गिर जाता है। इसके लिए आप बाविस्टीन का इस्तेमाल कर सकते हैं 20 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से, या स्ट्रेप्टोमाइसिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं केमिकल में। और आपको सबसे बेहतर तो रिजल्ट कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का ही है, जो 0.25% में आपको मार्केट में मिलेगी, जिसको आप 250 ग्राम प्रति एकड़ की दर से भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, बाकी किसान मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बीमारी के लगने से पहले सभी किसान इससे जागरूक हो जाएं और कैसे इसका कंट्रोल करना है वो सब भी उन सबको पता चल जाए। तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जो भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।